अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shama kitchen. आज शमा के किचन में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं keema masoor pulao. ये किस तरह बनता है दोस्तों, चलो आइए मेरे किचन में मैं बताऊं। मैं आधा किलो खीमा ली हूँ, उसको धो के वॉश करके रखी हूँ। मशीन का खीमा है, आप चाहो तो मोटा खीमा भी ले सकते हैं। और ये अखा मसूर है, ये भी मैंने धो के भिगा के रखा है। ये पाव किलो है।
दोस्तों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलिए।
ये, ये अखा मसूर है, मैंने धो के इसको वॉश करके एक बॉयल एक सीटी करके रखा है। आधा ही बॉयल करना है, पूरी तरह बॉयल नहीं करना है। देखो आधा ही गला रहना चाहिए, ये पूरा गल जाएगा तो हम पुलाव में डालेंगे तो वो एकदम नरम पड़ जाएगा, तो जायका अच्छा नहीं रहेगा। और ये मिर्ची रखी हूँ, तीन मिर्ची, ये भी इसमें शामिल करना है हमारे को। और ये, ये दो अदद प्याज है, इसको मैंने स्लाइस में काट के रखी हूँ। और आ, देखो ये इस तरह से एक बाउल में रखी हूँ। आप चाहो तो किसी भी तरह कटिंग कर सकते हैं। मैंने इसको, और ये ज़ीरा है एक चम्मच और डेढ़ सौ ग्राम दही है। और ये धनिया पाउडर है एक चम्मच, चाय का चम्मच, क्वार्टर चम्मच हल्दी और आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच भर के चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और कश्मीरी लाल मिर्ची ये भी एक चाय का चम्मच। नमक तो आप स्वाद के हिसाब से लेंगे। अब ये खाने में डालने का मसाला भी है दोस्तों। ये खुरमे में अक्खा खड़ा मसाला लगेगा हमारे को। ये काली मिरी के कुछ दाने हैं, दो बड़ी इलायची है, एक दालचीनी के टुकड़े दो दो भाग में मैं कटिंग करके रखी हूँ। और ये दो तेज़ पत्ता है और चार हरी इलायची है। और ये कुछ लौंग है, तीन चार, तीन से चार लौंग है। और ये दो बड़े टमाटर है जो मैं ऐसा गोल टाइप में काट के रखी हूँ। तो चलिए आइए मैं बताती हूँ इस सब चीज़ को किस तरह और कब कैसे डालना है। एक पेन ले ली मैंने, पेन में तेल डाल दी हूँ और दो हरी मिर्ची थी वो मैंने उसको रखी हूँ। अभी तेज़ पत्ता और ये जो गरम मसाला ये सारा इसके अंदर ऐड कर दूँगी। इसको अच्छे से तड़कने दूँगी और उसके बाद में मैंने प्याज भी डाल दिया है दोस्तों। मैंने प्याज डालने का वीडियो नहीं लिया है। और ज़ीरा, खड़ा ज़ीरा भी इसके अंदर डाल दिया है। और ये धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर, ये सारा चीज़ इसी के अंदर में प्याज मेरा लाल होने के बाद ऐड कर दूंगी। अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसी के अंदर ऐड कर दूंगी और हरी मिर्ची कुछ और थोड़ी सी मैं और डालूंगी ताकि अच्छे से तीखा हो। और ये नमक है, मैं पाव नमक डालूंगी, पाव बचा लूँगी, पौना डालूंगी। इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अच्छे से मसाला भूनते हुए इसको हमको मिक्स करना है जब तक ये इसका कच्चापन दूर नहीं होता है। इसको मिक्स करते रहिए।
आपने मसूर पुलाव तो खाया ही होगा दोस्तों। अब ये इस तरह भी खा के देखना, मसाला ना जले बोल के मैं थोड़ा सा पानी इसके अंदर ऐड कर रही हूँ ताकि मसाला अच्छी तरह से भुन जाए। तो ये मैं थोड़ा खीमा और अक्खा मसूर डाल के ये भी पुलाव बना रही हूँ। ये भी बहुत जायकेमंद और बहुत झटपट और जल्दी बन जाता है और टेस्ट भी दुगना हो जाता है। तो इसके लिए इस तरह भी बना के आप ज़रूर ट्राई करना। और ये टमाटर है, ये टमाटर भी इसके अंदर मैं ऐड कर दी हूँ ताकि टमाटर भी अच्छे से नरम हो जाए। इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हमको भूनना है ताकि टमाटर अच्छे से नरम हो जाए। और ये जो मैं ऐड कर रही हूँ, ये एक चाय का चम्मच है। ये मैं खीमा मसाला मिलता है, वो खीमा मसाला डाल रही हूँ। खीमा मसाला भी डाल सकते हो आप, गरम मसाले में तो सारी चीज़ होती है, लेकिन खीमा मसाला है ये हर दुकानों में मिल जाता है, ये शॉप पे या डीमार्ट वगैरह में भी उसमें मिल जाता है। तो आप ये डाल दीजिए तो उस पर और ज़्यादा स्वाद आ जाता है, क्योंकि हमारे गरम मसाला तो घर का होता है तो उसमें स्वाद तो रहता है, कीमे का मसाले में और स्वाद बढ़ जाता है। तो आप अगर होगा तो डालिए, ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। ठीक है, इसको अच्छे से भुनिए। देखो ऑयल छूट रहा है और टमाटर भी लगभग आधा नरम हो चुका है। बस इसी तरह इसको मिक्स करते रहिए और मिक्स करने के बाद में फिर अब इसके अंदर मैं खीमा ऐड कर दूंगी ताकि खीमा भी अच्छे से इसके अंदर गल जाए, क्योंकि हमको कुकर में नहीं डालना है ये, क्योंकि मशीन का खीमा है दोस्तों। लेकिन इसके अंदर आप बनाओगे तो ज़रूर हाथ का खीमा यूज़ करना, ताकि हाथ के खीमे में इसका स्वाद और बढ़ जाता है, क्योंकि मुँह मुँह के अंदर बराबर आता है तो खाने के टाइम पे तो बहुत अच्छा लगता है। तो अभी मैं मेरा मसाला बन के रेडी हो गया। उसके अंदर मैंने खीमे के साथ में अखा मसूर भी ऐड कर दी थी दोस्तों। शायद मेरे वीडियो में थोड़ा मिस्टेक हो गया, इसके लिए आया नहीं है। खीमा होते साथ में मसूर भी डाली थी और मसूर होने के बाद में मैंने उतार दी हूँ। अभी मैं दम पे चावल बना डाली थी, जिस तरह मैंने बताई थी बिरयानी का राइस किस तरह बनाया जाता है उस तरह बनाई थी। और इसको मैं बरिस्ता और हरी मिर्ची से इसको मैं मैरिनेशन ये का मैरिनेशन कर रही हूँ। और उसी तरह देखो ये खीमा और ये मसाला दोनों इसके ऊपर ऐड करते जा रही हूँ। बस उसको खीमे में और अक्खा मसूर उसको डाल के ना अच्छे से भुनना है, बस उतना ही है। वो थोड़ा इस, ये स्किप हो गया मेरे से, वीडियो नहीं निकाल पाई कुछ वजह से। तो अब इसी तरह आप एक लहर डालना है या दो लहर डालना है, आपको जितना लहर डालना है डाल लीजिए, क्योंकि मैं एक किलो राइस बना रही हूँ तो इसके लिए मैंने तीन लहर डाली हूँ ताकि सारा खीमा अक्खा मसूर जो है सारे राइस में ऑब्जॉर्ब हो जाए और सूखा सूखा ना लगे। क्योंकि हम मटन चिकन का बनाते हैं तो वो ग्रेवी टाइप का खुरमा बनता है ना, तो ये हमको पुलाव टाइप बनाना है, इसके लिए मैंने इसको ज़्यादा लूज़ नहीं रखा है, एकदम सूखा सूखा ही बनाया ताकि पुलाव जैसा लगे हो।
तो अभी मैं चावल के ऊपर मैं इसका फूड कलर है, ये फूड कलर इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ मैं। अगर आपके पास फूड कलर हो तो आप डाल सकते हो, या आपके पास में जाफ़रान हो तो वो भी दूध में भिगो के वो भी डाल सकते हो। तो ये इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ। अब अरिस्ता जो रखी थी वो भी इसके अंदर बाकी का बचा हुआ वो भी ऐड कर रही हूँ। और हरी मिर्ची थोड़ी सी वो भी ऐड कर रही हूँ ताकि नीचे भी हरी मिर्ची डाली हूँ तो कहीं ज़्यादा तीखा नहीं हो जाए, आप देख के इसके ऊपर डालिए। कोतमीर पुदीना जो है ये भी बारीक चॉप करके धो के रखी थी। अभी मैं एक स्टेप बाय स्टेप मैं कोतमीर पुदीना भी इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। दोस्तों अभी इसके अंदर देखो रेडी हो गया हमारा राइस। अभी हम दम पे रखते हैं, दम के लिए रेडी हो चुका है। अब ये 10 से 15 मिनट तक का दम होगा। उसके ऊपर मैं थोड़ा सा देसी घी ऐड कर रही हूँ ताकि नीचे भी मैंने राइस डालने से पहले देसी घी इसके अंदर डाला था और अभी ऊपर से भी थोड़ा देसी घी यूज़ कर रही हूँ ताकि स्वाद एकदम अच्छे से आए। तो चलो अभी मैं गैस पे रख दी हूँ। पाँच मिनट तक का मैं गैस फुल रखूँगी, फिर एक पाँच दस मिनट तक का गैस स्लो रखूँगी ताकि मसाला पूरा हमारे राइस के अंदर आ जाए और दम भी अच्छी तरह हो जाए। अब इसको मैं ढक्कन डाल के इसको अच्छे से बंद कर दूँगी। अभी चलो फिर मैं प्लेटिंग करके बताती हूँ आपको कि हमारा मसूर keema pulao किस तरह बना है। अभी मैं प्लेटिंग कर रही हूँ। चलो आ जाइए खाने के लिए। देख रहे हो ना एकदम धुआं निकल रहा है और एकदम गरम गरम बहुत स्वादिष्ट लगता है दोस्तों। आप भी इस तरह से बनाना, बच्चे खिचड़ी वगैरह खाने से परेशान होते हैं या अक्खा मसूर का पुलाव भी खाने से परेशान होते होंगे। इस तरह से दोनों का कॉम्बिनेशन मिक्स करके बनाइए तो बच्चे लोग को भी लगेगा कि कुछ न्यू न्यू डिश बनी हुई है। तो इसके लिए आप भी इस तरह अपनी फैमिली को खिलाइए, एंजॉय कीजिए और Shama's Kitchen से जुड़े रहिए। अब इसके ऊपर अंडा और टमाटर से मैं डेकोरेशन कर दी हूँ। चलो फिर मिलती हूँ एक अच्छी सी न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।